हेलो दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहा है मोबाइल के एक ऐसे एप्स के बारे में जिस एप्स को आप डाउनलोड करके मोबाइल को चोरी होने से बचा सकते हैं या मोबाइल को किसी अंजान ब्यक्ति के संपर्क में आने या किसी भी कोई भी अगर आपके मोबाइल को टच करेगा तो आपका मोबाइल सायरन की तरह आवाज देने लगेगा बहुत ही अनोखा ट्रिक, बहुत ही लाजबाब ट्रिक है, जिस ट्रिक को साइध ही किसी को पता हो, बहुत लोग को इस ट्रिक के बार में पता नहीं है दोस्तों, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें, और इस ट्रिक को ध्यान से समझें, इस ट्रिक को आप अपने म मोबाइल में सभी लोग लगा लें ताकि आपका मोबाइल कोई भी आपको छोड़के दूसरे कोई भी आपके परिवार का लोग ही चुए चाहे कोई भी चुए तो मोबाइल जैसे ही पैटर्न खोला जाएगा तो आपका मोबाइल साहरन की तरह आवाज करने लेगा तो सबसे पले इस apps को download करने के लिए हम play store में जाएंगे या मेरे description list में भी आप उसका link हम दे रखे हैं आप वहाँ से भी download कर सकते हैं लेकिन हम आपको play store से बता दे रहा है कि कैसे download करना है हम play store को open कर लेंगे play store को open करने के बाद से do not touch do not touch do not touch एक apps है do not touch apps को हम download कर लेंगे do not touch apps को हम download करने के बाद से apps मेरे mobile में download हो जाएगा download होने के बाद हम इसको open कर लेंगे उसके बाद से open होने के बाद यह हमसे permission लेगा तो हम इसको allow करेंगे उसके बाद एलाओ करते जाेंगे बाद से अब यहां पे next are next कर देंगे लगतार दो बास तिन बास हम OurYU करने के बाद से यहां पर on का Aption आ रहा है जिसमें हम इसको On कर लेंगे On करने के बाद से 3 सिकेंड हम Wait करेंगे उसके बाद से हम SETTING पे CLICK करेंगे सेटिंग पे CLICK करने के बाद हम यहाँ पे जो भी Siren लगाना चाहते हैं यहाँ से हम Alarm इसमें जो भी लगाना चाहते हैं यहाजँ से हम चूड कर लेंगे अगे अगर ऐसे लार्म लगाना चाहते हैं तो ऐसा रान बजेगा जैसे कोई आपका मोबाईल ठाइगा तो ऐसा हिलान में बजने लगेगा अगा दूसरा भी आप इसमें से कोई भी एलार्म लगा सकते हम यहाँ पर स्वेक्षा से इसमें से कोई भी एलार्म लगा सकते हैं यहां पर एलार्म लगाने के बाद से हम यहां पर टाइमर सेट करेंगे टाइमर कितने सेकेंड का रहे गई हम अपने स्वेक्षा से लगा सकते हैं तो मेरा जो है कोई मोबाइल टच करेगा पिन खोलने के कोशिज करेगा तो आपका मोबाइल जो है आवाज करने लएगा साइरन बजने लएगा चाहे पैटर्न अगर आप लगाया है तो जैसे पैटर्न आपका खोलने की कोई कोशिज करेगा तो साइरन अटोमेटिक बजने लएगा तो हमक करना भी क्योंकि मेरे मोबाइल में पैटर्न ही लगा हुआ है इसको हम यस कर लेंगे यस करने के बाद से हम यहां पर कनफर्म पैटर्न को दो बार यहां पर पैटर्न जो लगाए हुए है उसको सेट कर देना है set करने के बाद से हम back चले जाएंगे, back जाने के बाद से हम इसको open कर देंगे, on कर देंगे, on करने के बाद हम power button को click करके mobile को log कर लेंगे, log करने के बाद से हम फिर power button पे click करेंगे, click करने के बाद से हम जैसे ही mobile पे touch किये, तैसे ही आपका इलाम देखिए, बजने लगा, जैसे यह मोबाइल को टच करेंगे तैसे आपका एलार्म जो है बजने लएगा अगर आप इसको पैटर्न खोल लिजिएगा पैटर्न खोल लिजिएगा पैटर्न खोलेगा उसके बाद इसको अगर आप अफ करना चाहते हैं तो यहांसे फिर पैटर्न मांगेगा कि आप सही वहीं आदमी है कि नहीं उसके बाद से आफ हो जाएगा अफ करने के बाद से फिर इसको आप ऑन कर सकते हैं ऑन करके फिर उसको हम उसी तरह लगा एलार्म छोड़ देंगे और जो भी कोई मेरे मोबाइल क टच करेगा तो फिर से वैसे ही अलार्म करने लगेगा आपको ये वीडियो पसंद आया हो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेर एंड सस्क्राइब जरूर करें साथ में बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आपको हर एक वीडियो का नोडिकेशन आपके मोबाइल पर हमेशा मिलता रहे है थैंक्स